बिहार में भागलपुर के लाल ने एक और नोखा कार नामा कर दिया है। बिवाइस बनाने का दावा किया है। बिवाइस को प्राइवसी सार्जनिक नहीं करना चाहता है। 2000 के आस्पस का खर्च लगा है करीब 5 महीने में इस डिवाइस को बनाया गया है राज़ा राम ने अपने डिवाइस के लिए सरकार से मंदद मांगी है LED Mines के साथ साथ राजर ने एक जूता बनाया है इसको पहन कर LED Mines से भचा जा सकता है राजाराम ने बताया कि साड़ा कमाल उस जूते का है उस जूते मैंने एक डिवाइस लगाई है जिसके बारे में मैं नहीं बताऊँगा अगर सरकार मुझे प्लेटफॉर्म दे तो मैं देश के जवानों के लिए वैसे हसारों जूते बना सकता हूँ इसको पहनने के बाद जवान माइन्स पर पैर रखेंगे तो कुछ भी नहीं होगा लेकिन आतंगवादी के पैर रखते ही जूर का धमा का होगा राजाराम ने बिहार और केंद्र सरकार से मदद की गुहार लगाई है उन्होंने कहा कि मैं बहुत कुछ बना सकता हूँ लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है मेरे पिता अभैराम मजदूरी करते हैं सिरकार मुझे आर्थिक मदद दे तो मैं देश के लिए कुछ कर सकता हूँ वैसे तो ये जानना जरूरी है कि ऐसे अविसकार भारतिये सिना के जवानों के लिए जीवन दायक साबित हो सकते हैं क्योंकि देश के अलग-अलग हिस्सों में समय समय पर लैंड माइन्स धमाके में सैनिकों के सहीद हूनी की खबड़े सामने आती रहती है आपको बता दे कि इससे पहले भी हुनहार युबा वैग्यानिक राजराम ने कई अविसकार किये हैं हाल ही में उसने एक ऐसे मोटर साइकल का इजाद किया है जिसके बैटरी को एक बार चार्ज करने पर तकड़ी बन डेट सो किलोमेटर तै करती है वो भी मातर 15 सी 20 रुपए के खर्च पर इसका साफ साफ मतलब यह है कि इस बाइक को 2 घंटी चार्ज करे और 500 किलोमेटर तै करे वही मोटर साइकल में डिक्की के साथ साथ कई फीशर भी है उन्होंने बताया कि आप जब तक हेलमेट नहीं लगाएंगे तब तक यह मोटर साइकल स्टार्ट नहीं होगा साथ ही अगर आपने शडाब पी रखी है तो मोटर साइकल आगे नहीं बढ़ेगी अगर आपकी बाइट चोड़ी होती है तो उसे अपना मोबाइल से लॉक कर सकते हैं इसमें स्मार्ट लॉक की भी विवस्ता है बतादे चले कि यह मोटर साइकल राजा नहीं कबार के समानों से जुगार कर तयार किया है तो फिलाल के लिए इतना ही अगर आपने अभी तक चानल को सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्राइब कर ले फेस्बूक पेच को लाइक करना ना भूले वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद